हरे कृष्णा, राधे राधे सभी ठाकुर भक्तों को मैं अपना आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। दोस्तों, आज आपके इतने सारे जो कमेंट में जो आ रहे थे कि जन्माष्टमी से रिलेटेड जो है डेकोरेशन बताओ, तो देखिए आज जो है मैं डेकोरेशन लेके आया हूँ और एकदम सिंपल तरीके से जो है आज हम डेकोरेशन करने वाले हैं। देखिए अलग कुछ नहीं बता रहा, जो मैं खुद करने वाला हूँ वही आप सभी के साथ में शेयर कर रहा हूँ और जिस तरीके से हर साल मैं करता हूँ उसी तरीके से जो है मैं आप सभी के साथ में शेयर कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप मेरे पास में ये दो जो है सिंपल साड़ियाँ हैं, सिंपल बोल नहीं सकते, ये अच्छी साड़ियाँ हैं जो आप ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये सब चीज़ें जो है मेरे ख्याल से हर एक घर में अवेलेबल होती है, तो उन्हीं चीज़ों से जो है मैं डेकोरेशन करना आप सभी को बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है मैंने साड़ी ली हुई है, ये एकदम सॉफ्ट साड़ी है, बट ये एक तरीके से सिल्क में है और इसका जो निचला बॉर्डर है, हमें इससे बॉर्डर, इसके बॉर्डर से हमें मतलब है। तो इसका जो ये वाला बॉर्डर है नीचे साइड वाला, तो ये थोड़ा सा जो है हमें थोड़ा सा हेवी चाहिए, क्योंकि हम ये टेबल के ऊपर जो है इसका कुछ डेकोरेशन करेंगे। उसके बाद में एक साड़ी आपको ऐसी चाहिए जिसका जो है पल्लू ज़्यादा डेकोरेटिव हो, क्योंकि मेरे पास अभी ये साड़ी है तो इसका पल्लू आप देख सकते हैं एक बार कि कितना हैवी पल्लू है, बहुत ही सुंदर और एकदम गोल्डन कलर में जो है ये पल्लू है। तो ये मैं इस्तेमाल करूंगा। तो चलिए कैसे करना है, क्या करना है, अभी हम शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ऊपर साइड में मैंने जो है एक रस्सी जो है वो बांध दी है, दोनों साइड में जो कीले ठोकी हुई थी उसकी हेल्प से मैंने जो है रस्सी बांध दी है। उसके ऊपर जो है मैं ये सबसे पहले तो साड़ी जो है वो टांग दूंगा।
तो यहाँ पे मेरे पास में जो साड़ी थी मैं इसको सिंपली इस धागे के ऊपर यानी कि ये रस्सी के ऊपर इस तरीके से डाल दूंगा, जैसे हम कपड़े सुखाते हैं नॉर्मली उसी टाइप में। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा बैकड्रॉप जो है किस तरीके से बनके तैयार है। अभी ये बैकग्राउंड का मेरा कंप्लीट है। अभी मैं जो है आगे वाला जो पार्ट है उसके ऊपर अभी वर्क करूँगा। तो देखिए काफ़ी हैवी जो है अभी से लुक लग रहा है। तो आप अभी देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो टेबल लिया हुआ है उसको अच्छे से मैंने कपड़े से कवर कर दिया है दोस्तों। अभी जो है मैं क्या करूँगा, ये जो आप देख सकते हैं टेबल जो है थोड़ा बड़ा है मेरे यहाँ पे, आप किसी भी टेबल के साथ ये डेकोरेशन कर सकते हैं, छोटा बड़ा आपके पास जैसा भी अवेलेबल हो। अभी जो मेरे पास में दूसरी साड़ी थी ये पिंक रेड में, तो इसका मैं क्या करूँगा, नीचे साइड में फ्रिल वाला एक अटैचमेंट बनाऊंगा। तो सबसे पहले इसको क्या करेंगे, पल्लू साइड पहले लेंगे और एक साइड में जो है इसको पल्लू के साथ ही में टेबल के कोने के ऊपर रख देंगे। एकदम सीधा हमें इसके ऊपर रखना है और रख के जो है यहाँ पे हम सिंपली इसको पिन लगा देंगे, एक साइड से कवर कर देंगे और दूसरे साइड में भी सेम करेंगे। बट जो ये हमारा साड़ी का जो कपड़ा है एक्स्ट्रा उसको इसके ऊपर पूरा रख देंगे। और जितना भी हमारा जो बचता है, मेरी यहाँ पे बॉर्डर थोड़ी कम है नीचे साइड में तो थोड़ा सा कपड़ा जो है वो लास्ट लास्ट में बॉर्डर नहीं थी तो वहाँ पे मैंने क्या कर दिया, इसको जो है पैक कर दिया, ठीक है। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने किस तरीके से पैक किया है। अभी मैं क्या करूँगा, जो ये हमारा अंदर साइड में कपड़ा छोड़ा हुआ था उसके ऊपर प्लीट डालेंगे एक एक करके। आप इसी वजह से मैंने सूती साड़ी ली है दोस्तों, काफ़ी अच्छा इससे जो है आ, हल्की है एकदम वज़न में साड़ी। तो ये क्या होगा कि इससे प्लीटें जो है काफ़ी अच्छी बनेगी और इसका जो बॉर्डर है वो भी काफ़ी ये है आ, हल्का है, मतलब कि वज़न में हल्का है, ज़्यादा दिखने में हेवी है। तो इस तरीके का मैंने लिया है। तो अगर आपको ये सा अवेलेबल हो जाए तो आप वैसा ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप इस तरीके से इनको जो है प्लीट्स को ये करके आप नीचे साइड में पिन लगा सकते हैं। मुझे अभी यहाँ पे जो है पिन लगाना पड़ रहा है आ, क्योंकि मैं इसको जो है अरेंज कर रहा हूँ, तो मुझे ये अंदर साइड में जो है थोड़े थोड़े उलझे उलझे से लग रहे थे। तो मैं सबसे पहले तो इन्हें अच्छे से सेटल करके क्या कर दूँगा, एक एक करके जो है रैंडमली कहीं कहीं जगह पे जहाँ पे भी मेरी प्लीट्स अच्छे से सेट नहीं हुई वहाँ पे मैं पिन लगा दूँगा। तो यहाँ पे ऑल पिन का इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं, आपको स्टेशनरी शॉप पे ऑल पिन बहुत ईजीली मिल जाएगी, या फिर आप सेफ्टी पिन्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक एक करके जो है प्लीट्स को मैंने पिन लगा दी है। आप देख सकते हैं नीचे साइड में मेरा फ्रिल वाला लुक किस तरीके से आया है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। आप नॉर्मली बस इतना ही डेकोरेशन करेंगे तो सिर्फ साड़ियों से काफ़ी अच्छा बनेगा। तो यहाँ पे रैंडमली कुछ कुछ जगह पे मैंने आठ नौ जगह पे पिन लगाई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना प्यारा जो है मेरा अभी से लग रहा है। अभी क्या करूँगा, मेरे पास में एक शॉल है जो कि मतलब कि हमें कोई नया कपड़ा पूजा के लिए रखना होता है, तो ये मैं शॉल रख रहा हूँ क्योंकि यह मेरे पास में जो है एकदम नहीं है। तो इस वजह से मैं ये शॉल को अच्छे से इसके ऊपर बिछा दूंगा। और आप ये आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा बैकड्रॉप और मेरा जो टेबल डेकोरेशन है वो तैयार है। किस तरीके से आप देख सकते हैं कि एकदम सिंपल तरीके से मैंने इसको किया है। अभी मैं इसको जो है डेकोरेट करूँगा। इसके ऊपर मैं चाहता हूँ कि लाइटिंग वगैरह लगाऊँ। तो अभी जो है ये टाइम चल रहा है, रात का टाइम है दोस्तों, रात के बारह बज रहे थे जब मैं ये कर रहा था। अभी मैं सो जाऊंगा दोस्तों और सुबह उठ के जो है बाकी का डेकोरेशन करूंगा। तब तक मैं यहाँ पे लाइटिंग लगा देता हूँ। लाइटिंग के लिए मेरे पास ये नॉर्मल लड़ है जो कि आपको मिल जाएगी लाइटिंग की दुकान पे। तो यह मेरे ख्याल से मुझे गिनती मतलब कि इसका मेजरमेंट जो है पता नहीं है कितना है, बट ये सफिशिएंट है मेरे लिए, तो मैं यहाँ पे यही लगा रहा हूँ। तो एक एक करके जो है आप देख सकते हैं मैं जिगजैग पैटर्न में इसके ऊपर लगा रहा हूँ और हर एक जगह पे पिन लगा रहा हूँ। तो यहाँ पे स्क्वेयर्स देते हुए मतलब कि रेक्टेंगुलर शेप में जिगजैग पैटर्न में मैं ये लगा रहा हूँ।
तो जो ऑलपिन है, मैं साड़ी के पीछे हाथ डाल के जो है वो साड़ी के पीछे से लगा रहा हूँ, जैसे कि हमारी फिनिशिंग जो है इससे काफ़ी अच्छी आती है। अगर आप ऑल पिन नहीं लगाना चाहते तो सेफ्टी पिन लगा सकते हैं, उससे भी जो है काफ़ी आपको मदद मिलेगी। तो एक एक करके जो है आप देख सकते हैं किस पैटर्न में मैं लगा रहा हूँ, इससे काफ़ी अच्छा जो है लुक आता है दोस्तों। तो यहाँ पे हम ऐसे ही लगा देंगे इसके ऊपर। एक तो मेरा झूला आएगा दोस्तों बड़ा वाला, तो यहाँ पे मेरा जो है उतना दिखेगा नहीं, बट लाइटिंग लगाने से जो है बैकग्राउंड में इतना अच्छा जो लुक बोल सकते हैं वो आएगा और ये बहुत सुंदर लगेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं लाइटिंग जो है फिरा लिया हूँ। आपको जैसा अच्छा लगे पीछे साइड में आप लहरिया भी डाल सकते हो सिंपली, जैसे आपको पसंद आए वो आप लगा सकते हो। अभी जो है मैं इसको लगा दूँगा। तो यहाँ पे मैंने सिंपली इसको लगा दिया, आप खुद ही देख सकते हैं कितना अभी से प्यारा लग रहा है। अभी मेरा यहाँ पे झूला आएगा दोस्तों। झूला आने के कारण क्या है कि ये मेरे पीछे साइड में जो भी मैं कुछ अगर लगाऊंगा तो दिखेगा नहीं। तो अगर आपके पास बाय चांस कोई मतलब झूला नहीं है या फिर आप सिंपल करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप पीछे साइड में फ्लावर्स या फिर जो भी आपके पास में बेले वगैरह अवेलेबल हो, ग्रास अवेलेबल हो, तो उससे भी डेकोरेशन कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने झूला रख दिया है और झूले के अंदर इस तरीके के एक बल्ब लगाया है, जिससे कि क्या होगा कि हमारा जो लुक है गोपाल जी के ऊपर बहुत सुंदर आएगा और हमारा जो हम बोल सकते हैं अट्रैक्टिवनेस भी बढ़ जाएगा। अगर हम लाइट भी बंद कर देते हैं तो भी ये बहुत सुंदर दिखता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइटिंग भी मैंने ऑन कर दी है और अभी आप देखिए कितना सुंदर जो है लग रहा है। सुबह हो गई है दोस्तों, अभी मैं सुबह के टाइम का जो डेकोरेशन है वो करूँगा, झूले का डेकोरेशन। तो यहाँ पे इसके लिए मैंने नॉर्मल जो ये बेलें आती है मार्केट में फूलों वाली, वो इसके ऊपर लगाऊंगा। तो यहाँ पे जो इसकी चैन है झूले की, उसके ऊपर मैं ये लगा रहा हूँ, जिससे कि ये लुक आएगा कि ये बेलों से झूला बांधा हुआ है। मैं क्या करूँगा दोस्तों, ये जो मेरी बेल बची है उसको मैं इसके ऊपर सिंपल इस तरीके से रख के टेप से चिपका दूंगा। ऊपर साइड में आप इसको टेप से चिपकाइए या फिर डबल साइड टेप से, जो भी आपके पास अवेलेबल हो उससे कर सकते हैं। इसके बाद में मेरे पास कुछ गेंदे की मालाएं हैं, इसको मैं सिंपली आगे करके मतलब टेबल को सामने साइड में खींच के मालाएं रख के पीछे साइड में फिर से टाइटली कर दूंगा, जिससे कि क्या होगा कि ये अटक जाएगी टेबल के पीछे और अच्छे से जो है बैठ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना प्यारा माला लग रहा है। अभी मेरे पास में कुछ लोटस के फ्लावर्स हैं, वो भी मैं इसके ऊपर रख दूंगा। उसके बाद में मेरे पास कुछ छोटे फ्लावर्स और एक वाइट फ्लावर था, उसके ऊपर भी मैंने वो ऊपर साइड में रख दिया है। अभी जो है मैं एक लेस लूँगा दोस्तों, और मेरे पास बड़ी बॉर्डर वाली कोई भी आप ऐसे लेस ले सकते हैं। तो इसके ऊपर मैंने लेस लगा दी, टेप की हेल्प से आप इसको चिपका सकते हैं। अभी लेस लगाने के बाद मेरे पास में कुछ लटकने थी अवेलेबल, तो वो लटकने मैं इसके ऊपर लगा दूंगा साइड में टेप से हेल्प से। अभी मेरे पास में एक ये लेस है दोस्तों, वो पॉम पॉम वाली, तो मैं इसके ऊपर लगाऊंगा। तो टेप की मदद से इसको भी चिपका देंगे। बट आप देख सकते हैं ये वीडियो की एडिटिंग भी मैंने काफ़ी मज़ेदार की है, आपको अच्छा लगे इस वजह से। तो ये लेस लगा दी मैंने पॉम पॉम की। अभी मेरे पास कुछ फूल जो मैं लेके आया था वो बच गए थे रोजेस के, तो वो मैं सॉरी लोटस के, तो वो मैं नीचे साइड में ऐसे रख रहा हूँ, तो उससे जो है काफ़ी अच्छा लुक आ रहा था, तो मैंने ये लेके आया हूँ दोस्तों। पीछे साइड में मैं कुछ एक फूल बच गया था तो वो रख के क्या करता है, इस वजह से मैं झूले के ऊपर पीछे साइड में टेप के हेल्प से चिपका रहा हूँ। कुछ सुना सुना लग रहा है ना दोस्तों? जी हाँ, मुझे भी सुना सुना लग रहा है। अभी देखिए मैंने अपने गोपाल जी को बिठा दिया है, उनकी बगैर तो ये डेकोरेशन की कोई चाव ही नहीं है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही सुंदर ये डेकोरेशन हुआ है। मुझे जो है मेरे मन को काफ़ी संतुष्टि मिली है इस डेकोरेशन से, क्योंकि काफ़ी सिंपल तरीके से घर में जो भी सामान मेरे पास अवेलेबल था उसी से मैंने ये करने की कोशिश की है। I hope कि आपको भी ये पसंद आया। अगर पसंद आता है तो लाइक कीजिए।
आपको ये मेरा सिंपल सा आइडिया कैसे लगा वो भी बताएगा। Thank you so much for watching. Hare Krishna, Radhe Radhe.